हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज हम करेंगे कक्षा तीन की सप्ताह चौबीस की वर्कशीट पर्यावरण अध्ययन यानी ईवीएस की, और इसमें हम करेंगे पाठ बूंद बूंद से। चलिए शुरू करते हैं इस कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न एक देखिए, सही उत्तर पर सही का निशान लगाना है। का डैश पानी मिलता है वर्षा से, पहाड़ों पर बर्फ पिघलने से। बच्चों, इन दोनों से ही पानी मिलता है। हम सही उत्तर तीसरे पर निशान लगाएंगे। डैश पानी की ज़रूरत होती है केवल पौधों को, केवल जानवरों को, पौधों तथा जानवरों दोनों को। उत्तर है पौधों तथा जानवरों दोनों को ही पानी की ज़रूरत होती है। फिर देखिए गा, निम्न में से कौन सा पानी का प्राकृतिक संसाधन नहीं है? यानी प्राकृतिक संसाधन का मतलब होता है जो हमें प्रकृति से सीधे ही मिल जाता है। नल, वर्षा, नदी। बच्चों, इसमें नल है जो कि पानी का प्राकृतिक संसाधन नहीं है। घ, हमें पानी की बचत करनी चाहिए क्योंकि सही जवाब है स्वच्छ पानी हमारे पास सीमित मात्रा में है। प्रश्न दो देखिए, चित्र में दिख रहे पानी के स्रोतों के नाम लिखिए। बच्चों, ये है नल, ये हैंडपंप है, ये है नदी और ये कुआं। प्रश्न तीन, उन गतिविधियों पर गोल घेरा लगाइए जिन्हें करने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। बच्चों, चाय बनाना, नहाना, नौका यानी नौका चलाने, नाव चलाने में, झाड़ू पोछा लगाना, पानी पीना, आटा गूंथना और पौधे उगाना, इन सभी कामों में हमें पानी की ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए हमने इन पर गोला लगा दिया है। प्रश्न चार देखिए, यहाँ पर नीचे कुछ वाक्य लिखे हैं, जो वाक्य सही हैं उनके सामने सा और जो वाक्य गलत हैं उनके सामने अ लिखना है। पहला देखिए, जितना ज़रूरी हो हमें उतना ही पानी इस्तेमाल करना चाहिए, ये वाक्य सही है। हमें पानी की बचत करनी चाहिए, ये वाक्य भी सही है। सभी जीवित प्राणियों को जीने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, सभी को जिंदा रहने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, यह वाक्य भी सही है। गंदा पानी पीने से हम बीमार पड़ सकते हैं, यह वाक्य भी सही है। पानी के टूटे पाइप को तुरंत बदला जाना चाहिए, यह भी सही वाक्य है। प्रश्न पाँच देखिए, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। का पानी के तीन स्रोतों के नाम लिखिए। पानी जहाँ से मिलता है हमें, हम उन्हें ही पानी के स्रोत बोलते हैं। पानी के तीन स्रोत हैं नल, तालाब और कुआं। ख, पानी बचाने के तीन तरीके बताइए। पानी बचाने के तीन तरीके हैं, टूटे नल ठीक करो ताकि पानी ना रिसे, पानी को दोबारा इस्तेमाल करो और ज़रूरत ना हो तो नल बंद रखो। हम इन तरीकों से पानी को बचा सकते हैं।
अब प्रश्न ग देखिए, आपके घर पर पानी कहाँ से आता है? बच्चों, हमारे घर में पानी दिल्ली जल बोर्ड के नल से आता है। छः, अपने घर में पानी रखने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले किन्हीं दो बर्तनों के चित्र बनाइए। यहाँ पर आपको उन बर्तनों के चित्र बनाने हैं जिनमें आपके घर में पानी रखा जाता है। मैंने एक बाल्टी और घड़े का चित्र बना दिया है, आप भी इन्हें देखकर इन चित्रों को बना सकते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। बाकी सब्जेक्ट की वर्कशीट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।